TDS on GST जो कि Metal scrap के ऊपर है, उसके रिलेटेड हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। काफ़ी सारे वीडियोस, दो तीन वीडियोस मैंने आप लोग के साथ शेयर किए हैं Metal scrap के ऊपर। अगर आपने उस वीडियो को वॉच नहीं किया है तो उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। Metal scrap के ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल हो गया है, इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं, आप वीडियो सर्च कर सकते हैं Metal scrap RCM video by Suman Education hub. इस तरीके से वो वाली वीडियो आप वॉच कर सकते हैं। सेकेंड जो है Metal scrap के ऊपर अब TDS भी एप्लीकेबल हो जाएगा, उससे रिलेटेड भी मैंने वीडियोस आप लोग के साथ शेयर किए हैं। Metal scrap TDS video by Suman Education hub, इस तरीके से आप वो वीडियो भी सर्च कर सकते हैं। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि Metal scrap से रिलेटेड छोटे-छोटे पैसे, पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ सो that video को हम कनेक्ट कर सकें और आगे बढ़ सकें। <clears throat> Metal scrap के ऊपर फिफ्टी फोर्थ जीएसटी काउंसिल मीटिंग में गवर्नमेंट ने ये, अ, डिसाइड किया था कि Metal scrap के ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल होगा। कोई ऐसा अनरजिस्टर्ड पर्सन जो कि रजिस्टर्ड पर्सन को Metal scrap सेल करेगा तो जो रिसिपिएंट है यानी कि जो बायर है उसके ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल होगा और अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के वो उसके ऊपर 18% टैक्स गवर्नमेंट को पे करेगा और उसको क्लेम भी कर सकता है। ये था आरसीएम से रिलेटेड। उसके बाद ये था कि इसके ऊपर टैक्स भी, अ, TDS भी एप्लीकेबल होगा। अब TDS किस केस में एप्लीकेबल होगा? अगर आप अनरजिस्टर्ड पर्सन हैं और किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सेल कर रहे हैं तो वहाँ पे TDS एप्लीकेबल नहीं होगा। TDS की एप्लीकेबिलिटी कहाँ आएगी? अगर जो Metal scrap सेल करने वाला है वो रजिस्टर्ड है और सामने वाली पार्टी यानी कि सप्लायर और बायर दोनों रजिस्टर्ड है, बी टू बी है, बी टू बी के सप्लाई में ही TDS एप्लीकेबल होगा और TDS का रेट था 2% और Thresold limit थी 2.5 लाख रुपए, यानी कि 2.5 लाख रुपए जो है वो पर कॉन्ट्रैक्ट, यानी कि अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन है और किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सेल करते हैं और पर कॉन्ट्रैक्ट यानी कि पर कॉन्ट्रैक्ट का जो वैल्यू है अगर 2.5 लाख से ज़्यादा है तो उस केस में आपको 2% TDS on GST deduct करना है, 1% फॉर सीजीएसटी एंड 1% फॉर एसजीएसटी, और आईजीएसटी है तो 2% उसके ऊपर। तो ये TDS को डिडक्ट करने का जो, अ, सारा प्रोसीजर ये है। अब TDS किस अमाउंट पे डिडक्ट करना है, आपको ये क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा है, क्योंकि हम जो सिंपली वो, अ, TDS हम डिडक्ट करते हैं, जैसे कि हम रेंट पे TDS डिडक्ट करते हैं, अ, प्रोफेशनल पे TDS डिडक्ट करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर पे TDS डिडक्ट करते हैं, कमीशन पे TDS डिडक्ट करते हैं, तो ये सारे जो TDS हम डिडक्ट करते हैं वो अंडर इनकम टैक्स एक्ट के अंडर में हम TDS डिडक्ट करते हैं। और Metal scrap के सेलिंग पे जो हम TDS डिडक्ट करेंगे वो TDS on GST या जीएसटी के अंडर में आएगा, तो इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस अलग हैं।
बस अब आपके माइंड में आएगा कि किस अमाउंट पे हमें TDS को डिडक्ट करना है। तो TDS हमें जैसे हम इनकम टैक्स के प्रोविज़न में बेसिक असेसेबल वैल्यू पे TDS डिडक्ट करते हैं, वैसे ही इसके अंडर में हम जो हमारा बेसिक वैल्यू होगा उसके ऊपर ही हम TDS टू परसेंट डिडक्ट करेंगे। तो ये सिंपल सा कैलकुलेशन है। नॉर्मली जैसे आप TDS डिडक्ट करते हैं वैसे ही करना है। इसमें चेंजेस एक ये है <clears throat> क्योंकि ये TDS जीएसटी का है तो अब उसमें क्या होता था, जो इनकम टैक्स के TDS में किसी भी सेक्शन में आप TDS डिडक्ट करते थे वहाँ पे आपको टैन नंबर चाहिए होता था। टैन नंबर के बेसिस पे आप TDS डिडक्ट करते हैं सामने वाली पार्टी का। अब यहाँ पे आपको अलग से रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा अगर Metal scrap के अंडर में आप TDS डिडक्ट करते हैं, और रजिस्ट्रेशन अलग से लेके फिर आप TDS डिडक्ट करेंगे। और रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है वो मैं आप लोग के साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है, GST portal को आप ओपन कर लेंगे, वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है। रजिस्टर के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, न्यू रजिस्टर का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और उस पर क्लिक करने के बाद कुछ ऑप्शंस, बेसिक से ऑप्शंस आपको मिलते हैं, वो सारे ऑप्शंस आपको फिल करने हैं। जैसे कि वहाँ पे जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको टैक्स डिडक्टर सेलेक्ट करना है, स्टेट यूनिट टेरिटरी वो सेलेक्ट करना है, लीगल नेम ऑफ टेरिटरी वो भी आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे, वो ओटीपी आपको शेयर करनी है और सबमिट कर देना है। उसके बाद आपको एक टीआरएन नंबर यानी कि टेम्पररी रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। फिर उस नंबर को आपको कॉपी कर लेना है और जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक करते हैं तो वहीं पे second option temporary reference numbers आपको शो होता है, उस पर क्लिक करना है आपको और टीआरएन नंबर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद जब आप पेस्ट कर लेंगे तो आपको कैप्चा डालना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके पास फॉर्म ओपन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन का। डिटेल्ड फॉर्म होगी, वो डिटेल में फॉर्म आपको सबमिट करना है। जैसे जैसे ऑप्शन है वो सारे ऑप्शंस आपको वहाँ पे फिल करते जाने हैं। जैसे कि मेनली जो है इसमें फोर ऑप्शंस आपको मिलेंगे। सबसे पहले आपके बिजनेस से रिलेटेड बिजनेस डिटेल्स होंगी सबसे पहले वाले ऑप्शन में। सेकंड होगा drawing and disbursing officer, third होगा ऑथराइज सिग्नेटरी, फोर्थ है office address of tax deductee and verification. तो सबसे पहले बिजनेस डिटेल में आपको प्रोवाइड करना होता है बिजनेस से रिलेटेड डिटेल्स, जैसे कि आपका पैन नंबर हो जाएगा, लीगल नेम आपका आ जाएगा, email, mobile address, PAN number, trade name, ये सारी चीज़ें बिजनेस से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको वहाँ पे आ, मिल जाएंगी। और कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन ऑप्शन में आपको अदर सेलेक्ट करना है, क्योंकि अभी ऐसा कोई Metal scrap का ऑप्शन वहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, तो अदर आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जो सेकेंड ऑप्शन है जिसमें कि आपको डाटा ऑफ लायबिलिटी आपको फिल करना है। जैसे कि हम Tally Prime में आपने देखा होगा जब हम TDS के ऑप्शन को इनेबल करते हैं तो वहाँ पे जो डाटा ऑफ लायबिलिटी जिनकी होती है, यानी कि जो डेटा को प्रिपेयर करते हैं, अकाउंटेंट हो या फिर सीनियर हो, उनका नेम, उनका designation, mobile number, email ID, उनका रेजिडेंशियल एड्रेस, उनसे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको फिल करनी है। यहाँ पे आपको फोटोग्राफ्स भी वहाँ पे अपलोड करने होंगे, जो भी डेटा ऑफ लायबिलिटी होगा, जिस जो भी डेटा को प्रिपेयर करेगा, तो उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन फिल करके आप सबमिट करेंगे। एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है वो आपके ईमेल आईडी पे आ जाएगा और इस तरीके से सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा और फिर उसके बाद आप TDS डिडक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कभी इन फ्यूचर में आप लोग के साथ शेयर करूंगी इसके ऊपर TDS भी आप कैसे डिडक्ट करेंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching, keep watching.